Welcome to Samadhanstudy. आप सभी का स्वागत है आपके अपने परिवार समाधान स्टडी में। और साथियों, आप सभी लोगों के लिए एक महत्वपूर्ण अपडेट, जिन साथियों का PVFT सेकेंड राउंड में भी नहीं हुआ है और उन साथियों के लिए एक चांस है कि वह जो है आ, आपके फिशरी साइंस, ठीक है भाई, जिसे हम लोग BVSc कहते हैं, उसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं और उस काउंसलिंग में भाग ले सकते हैं। तो साथियों, आइए हम लोग चर्चा करेंगे इस रूल बुक के ऊपर और कब से ये प्रोसेस स्टार्ट हो रही है, तो इस पर पूरी चर्चा करेंगे। तो आप लोग चैनल पर बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि हमारे ऑफिशियल और लेटेस्ट अपडेट आपको मिलती रहे। प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड भोपाल द्वारा आयोजित प्रवेश परीक्षा pre veterinary and fishery test 2022, जिसे हम लोग PVFT कहते हैं, द्वारा परीक्षा परिणाम घोषित हो चुका है। ये आपको सब कुछ यहाँ पर लिखा है। आप लोग जो है काउंसलिंग कर सकते हैं आपका क्रिप्सो ऑनलाइन सर्विस के माध्यम से। तो देखिए साथियों, इनके लिए इन्होंने क्राइटेरिया भी दिया था, जैसे PVFT का क्राइटेरिया था, जैसे PVFT का फॉर्म डाला था, सिमिलर BVSc का, ठीक है, बैचलर ऑफ जो है वेटनरी साइंस का जैसे ही डाला था, वैसे फिशरी साइंस का भी सिमिलर होता है। और इन्होंने Cutoff भी सिमिलर दिया है कि इतने मार्क्स है, 39, 34। UR की बात करें आपका UR female और UR x category की बात करें तो UR जो है फीमेल के लिए 30 एक्स, UR mail के लिए 48 मार्क्स, EWS female के लिए 33 मार्क्स और EWS के लिए आपका जो है एक्स कैटेगरी लिए 33 मार्क्स होना। उसके बाद बात करें OBC की, जो फीमेल है उसको 43 मार्क्स है। उसके बाद जो है एक्स कैटेगरी की बात करें, मतलब जो है F for female X for male होता है, ठीक है, तो आपका 48 मार्क्स। SC की बात करें, SC ST जो है मेल और फीमेल आपको 39 मार्क्स चाहिए काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करने के लिए। ये सिलेक्शन का क्राइटेरिया नहीं है, ये क्राइटेरिया आपका 39 मार्क्स आपके जो है काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करने का। तो देखिए यहाँ पर सारा कुछ लिखा हुआ है, एक तो फीमेल की है, कृषक की है, स्वतंत्र सेनानी, ये सब यहाँ पर कैटेगरीज लिखी हुई है। चलिए आगे चलते हैं साथियों, आपको बता दूं साथियों, कल से ही ये प्रोसेस स्टार्ट हो चुकी है और आज इसका अंतिम दिन है। मैं सभी भाइयों, सभी बंधुओं से कहना चाहूँगा कि जिन्होंने इस काउंसलिंग के लिए पार्टिसिपेट नहीं किया है, मैं बताऊंगा कैसे पार्टिसिपेट करना है, ठीक है। तो जिन्होंने नहीं करवाया है तो वह करवा लीजिएगा, क्योंकि ये प्रोसेस बहुत जल्दी होगी। क्योंकि जैसे ही आप लोग काउंसलिंग करवाते हैं, 2 दिन बाद आपका अलॉटमेंट लेटर आ जाएगा और उसके बाद आप लोग अपग्रेडेशन कर सकते हैं। कितनी सीटें होगी इन पर पूरा चर्चा हम लोग करने वाले हैं। द्वितीय चरण की बात करें, 19 से लेकर 19 और 20 को आपका द्वितीय चरण स्टार्ट हो जाएगा। उसके बाद रिमेनिंग सीटें बचती है तो तृतीय चरण हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सारा कुछ लिखा है, पूरे निर्देश हमने पहले ही पढ़ लिया था। जैसे आपका जो है इसके पहले वाली काउंसलिंग हुई थी तो वैसे ही सेम निर्देश इनके द्वारा दिए गए हैं, हमें बार बार इसे पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है, ये हमारे अभी काम के नहीं है। आपको कैसे पंजीयन करना है, कैसे क्या करना है, अलॉटमेंट लेटर कब आएगा, इसकी जानकारी आपको मैंने पहले ही बता चुका है, इसको तो बार बार आपको पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है साथियों। देखिए ये क्या क्या लगने वाला है, आपकी मार्कशीट लगी टेंथ ट्वेल्थ, जैसे आपका इसके पहले वाली काउंसलिंग हुई थी सिमिलर वैसे ही काउंसलिंग है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए हाँ, अब बात करूँ फ्री सीट की और पेमेंट सीट, कितना अमाउंट आपको लगने वाला है प्रति ईयर सेमेस्टर, प्रथम सेमेस्टर प्रथम वर्ष की बात करें, ठीक है, तो टोटल शुल्क यहाँ देखिए आप लोग, आपको तिहत्तर हज़ार सात सौ चालीस रुपये लगेंगे प्रथम वर्ष, द्वितीय वर्ष लगेगा छियासठ हज़ार सात सौ पचास रुपये, उसके बाद जो है तृतीय वर्ष की बात करें तो आपको छियासठ हज़ार सात सौ पचास रुपये लगेगा और चतुर्थ वर्ष की बात करें छः हज़ार सात सौ पचास रुपये। आपको सेमेस्टर वाइज एग्जाम होगी, टोटली आपके आठ सेमेस्टर होंगे। कितने? आठ सेमेस्टर आपके होंगे, क्योंकि एक ईयर में दो सेमेस्टर होते हैं। अगर वही आपको पेमेंट सीट मिलती है तो ठीक है, पेमेंट शीट की बात करें तो यहाँ पर आप देख लीजिए पेमेंट शीट का बहुत ज़्यादा अमाउंट है, ठीक है। पेमेंट शीट की बात करें तो बहुत ही ज़्यादा अमाउंट है पेमेंट शीट का, आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है। तो जिन साथियों को पेमेंट शीट मिलती है तो ठीक है, फ्री सीट मिलती है तो ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगर आप लोग जो है छात्रावास लेना चाहते हैं तो इक्कीस हज़ार रुपये छात्रावास का फीस प्रथम ईयर, फिर सत्रह हज़ार, फिर सत्रह हज़ार, फिर सत्रह हज़ार, ठीक है। तो ये आपके छात्रावास का कुल जो है अमाउंट है जो आपको लगने वाला है। इसमें जो है विद्युत खपत के अनुसार भोजन और शुल्क का भुगतान अतिरिक्त दिया होगा, मतलब आपको खाने का अलग लगेगा और जो बिजली है उसका अमाउंट अलग लगेगा, ठीक है। बैंक ड्रॉप द्वारा यहाँ पर लिखा है, अगर आपको जो है कॉलेज अलॉट होता है तो इसका डीडी बनाना पड़ेगा, डीडी आप कॉलेज के नाम से बनाना पड़ेगा, ठीक है। उसको तो मैं बाद में बता दूंगा आप लोगों को। चलिए सीटों की बात करें साथियों, टोटल सीट की बात करें कितनी सीटें हैं, तो बात करें यहाँ पर थर्टी टू है आपके जबलपुर में, ठीक है। ये बात करें फ्री सीट और पेमेंट सीट कितनी है, आठ सीट है। कहाँ पर? जबलपुर। तो आपका जो मत्स्य विभाग है, फिशरी साइंस है, उसकी टोटली सीटें की बात करें, फ्री सीट मिलती है थर्टी फोर है, अगर पेमेंट सीट मिलती है तो एट है। तो इतनी सीटें आपकी है। जिन साथियों को काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करना है वह सारे साथी काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो अब मैं आपको लेके चलता हूँ इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर, जहाँ से आपको काउंसलिंग करवाना है। देखिए साथियों, हम हैं क्रिप्सो ऑनलाइन सर्विस के ऑफिशियल फ्रंट पेज पर। तो यहाँ से आपको लॉगिन करना है। सिंपली जैसे मैंने पहले बताया था सेम प्रोसीजर है। क्लिक करना है इस पर, बिल्कुल क्लिक किया और नीचे देखिए अब लोग हम लोग कर रहे थे PVFT, मतलब आपका फिशरी साइंस की हम लोग पहले काउंसलिंग कर रहे थे। अब हमें करना है किसकी, सॉरी हमने पहले कर रहे थे वेटनरी साइंस की, अब करना है हमें फिशरी साइंस की। तो नीचे सेकंड वाले पर क्लिक करना है। जैसे ही सेकंड वाले पर क्लिक करते हैं यहाँ पर अप्लाई ऑनलाइन, ठीक है, तो अप्लाई ऑनलाइन पर क्लिक करना है और उसके बाद ये टर्म कंडीशन है उस पर चेक बॉक्स पर क्लिक करना, आगे बढ़ाना है।
इसके बाद की प्रोसेस मैंने आपको जो है वेटनरी साइंस की जो है वीडियोस में बता रखा है। तो यहाँ पर आपको रोल नंबर डालना है, यहाँ पर आपको डेट ऑफ बर्थ डालना है और शो पर क्लिक करना है। और इसके बाद की प्रोसेस शो आएगा, फिर आपकी डिटेल खुल जाएगी, वहाँ पर जीमेल आईडी, आपका मोबाइल नंबर डालना है और कॉलेज को अरेंज करना है और उसके बाद आपको ओटीपी से जो है इसे सबमिट करना है। तो I hope साथियों पूरी जानकारी आपको समझ में आ गई। अगर कुछ भी क्वेरीज रहती है तो कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स करना। और आज का ही इसका अंतिम दिन है तो आज ही इसकी काउंसलिंग कर लीजिएगा और हो सके तो वीडियो को शेयर करिएगा ताकि सभी बच्चे, ठीक है, क्योंकि सभी बच्चों को जानना जरूरी है, करवाए काउंसलिंग या ना करवाए, परंतु हर बच्चे के पास जिन्होंने एग्ज़ाम दिया था उन तक एटलीस्ट आपको वीडियो को पहुँचाना है। ठीक है साथियों, तो मिलते हैं नए वीडियो में। जय हिंद।